हेलो दोस्तों, कुछ इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाले हैं चैप्टर वाइज, और लेकिन इनका जो वीडियो बनेगा ये पूरे टॉपिक डिस्कस करने की जगह पर हम इन चैप्टर से जो कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो मैंने देखे हैं कुछ सैंपल पेपर में, चाहे वो अरिहंत के हो, चाहे ओसवाल के हो, चाहे वीके के हो, एग्जाम आइडिया, इनमें रिपीटेटिव आए हैं, इनमें बार-बार उनको पूछा गया है, तो मेरे हिसाब से वो टॉपिक्स आपको कवर कर लेना चाहिए। डिस्क्लेमर ये है कि ये टॉपिक्स ऑल्टरनेटिव नहीं है आपकी पूरी प्रिपरेशन के। ऐसा नहीं है कि आप वीडियो देख लो और बस यही पढ़ के जाना है, मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं, लेकिन ये कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो आपको एक दिन पहले एक बार एटलीस्ट रीड होने चाहिए। तो उन टॉपिक्स को मैं एक बार समरी वाइज मैं आपको पढ़ाते जाऊंगा, आपको सिर्फ वीडियो देखना है, आपके पास नोट्स बने हुए हैं, आपके पास कॉपी लिख है, आपके पास बुक्स है, आपको सिर्फ और सिर्फ समझना है, सुनना है, ठीक है। अगर आपको लगता है थोड़ा स्लो हो रहा है तो 1.25, 1.5 में आप वीडियो कंटिन्यू कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। चालू करते हैं। सबसे पहला जो टॉपिक है BALANCE OF PAYMENT। अब BALANCE OF PAYMENT में सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं इसकी मीनिंग। भैया ये एक सिस्टमैटिक, सिस्टमैटिक अकाउंटिंग स्टेटमेंट है। क्या है ये? सिस्टमैटिक अकाउंटिंग स्टेटमेंट, ठीक है। आपको लिखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ सुनना है। तो दो वर्ड हो गए, एक सिस्टमेटिक अकाउंटिंग स्टेटमेंट है। अब जैसी अकाउंटिंग स्टेटमेंट है, इसका मतलब यहां पे डेबिट और क्रेडिट का सीन बनने वाला है। थोड़े देर बाद समझेंगे डेबिट क्रेडिट का क्या सीन है। सर ये स्टेटमेंट है तो ये रिकॉर्ड क्या कर रहा है? ये रिकॉर्ड कर रहा है, क्या चीजें रिकॉर्ड कर रहा है? सभी इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस को, सभी इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस को जो किसके किसके बीच हो रहे हैं, ये हो रहे हैं सर दो लोगों के बीच, दो पार्टीज के बीच। वो कौन सी कौन सी पार्टी है? एक है वो डोमेस्टिक कंट्री, एग्जांपल के लिए अभी मैं ले लेता हूं इंडिया, डोमेस्टिक कंट्री और रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड। इन दोनों के बीच जो भी इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन होंगे, जो भी इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन होंगे, उनको रिकॉर्ड जिसमें किया जाता है, जिस अकाउंटिंग स्टेटमेंट के बेसिस पर, उसे आप लोग क्या बोलते हैं? BALANCE OF PAYMENT, ठीक है। अब ध्यान से समझना, रिकॉर्ड कर रहे हैं मतलब कौन से इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन हो जाएंगे सर? इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन को मैं बाद में डील करूंगा, सबसे पहले मैं यहां आता हूं कि डेबिट क्रेडिट क्या है। तो इनफ्लो, किस चीज का इनफ्लो सर? कोई मनी का इनफ्लो कि गुड्स का इनफ्लो? ध्यान से समझो, BALANCE OF PAYMENT सिर्फ और सिर्फ value in terms of, in terms of foreign currency record करता है। इन टर्म्स ऑफ क्या? फॉरेन करेंसी रिकॉर्ड करता है। तो ध्यान से समझो, इतना आपको बेसिक नॉलेज होना चाहिए कि इनफ्लो कब होगा फॉरेन करेंसी का। सर हमारे पास फॉरेन करेंसी का इनफ्लो होगा जब डोमेस्टिक टेरिटरी से रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड में क्या हो रहा हो, एक्सपोर्ट हो रहा हो, तो वहां से हमारे कंट्री में इनफ्लो होगा। तो उसको किस तरफ लिखेंगे दोस्तों? Credit side.
इसका मतलब कई सारी बुक्स में इसको लिखे रहता है पॉजिटिव साइड में। क्यों पॉजिटिव साइड? क्योंकि इससे हमारे कंट्री का, हमारे कंट्री का क्या बढ़ रहा है पता है दोस्तों? फॉरेक्स का रिजर्व बढ़ रहा है, इसलिए अपन इसको किस साइड रख देते हैं? क्रेडिट साइड में। और अगर हम लोग बाहर से अगर कुछ इंपोर्ट कराएँगे दोस्तों, इंपोर्ट कराएँगे मतलब हम लोग मंगवा रहे हैं, तो उसके लिए हमको पैसा देना होगा, that is वो क्या कहलाएगा? आउटफ्लो। क्योंकि इससे फॉरेन एक्सचेंज कम हो रहा है, पहले क्या हो रहा था? प्लस बढ़ रहा था, इसलिए पॉजिटिव साइड में, और इंपोर्ट करने से फॉरेन एक्सचेंज कम हो रहा है, इसलिए इसको किस तरफ लिखेंगे? नेगेटिव साइड में। ठीक है सर, समझ में आ गया। अब बात करते हैं इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस की। इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन की अगर बात करें तो हमारे पास चार टाइप के ट्रांजैक्शन होते हैं। सबसे पहला होता है export import of visible items, that is merchandise goods. Sir visible क्यों? क्योंकि कस्टम ऑफिशियल्स आपके गुड्स को जो डॉक्यूमेंटेशन होता है, जो डॉक्यूमेंट होते हैं, उसके थ्रू उसको क्या कर सकता है? वेरीफाई, कंपेयर कर सकता है। कुछ ऐसे अपन आइटम्स मंगवाते हैं जो इनविजिबल होते हैं। सर इनविजिबल मतलब सर्विसेज की बात हो रही है दोस्तों, किसकी बात हो रही है? सर्विसेज की। और सर्विसेज में हम लोग लेते हैं एसबीआई को, शिपिंग, बैंकिंग और इंश्योरेंस, ये तीन टाइप की जो सर्विसेज है उसके बारे में बात होती है। फिर होता है यूनिलेटरल ट्रांसफर। यूनिलेटरल के नाम से ही समझ में आ रहा है कि ये एक तरफा ट्रांजैक्शन है, मतलब ये एंड टू एंड नहीं है। इसका मतलब ये हो जाता है कि gifts, charity, donation, gifts, charity, donation से रिलेटेड जो ट्रांजैक्शन होंगे किनके भी सर, डोमेस्टिक कंट्री और रेस्ट ऑफ the world, आना जाना, वो सारी चीजें gifts and charity unilateral transfer में आ जाएगा। और कुछ ऐसे ट्रांजैक्शन होते हैं दोस्तों जिनका नेचर कैपिटल ट्रांजैक्शन होता है या कैपिटल नेचर होता है, वो आएगा कैपिटल ट्रांसफर में। अब ध्यान से समझना इस बात को बहुत ध्यान से। अब विजिबल आइटम का अगर एक्सपोर्ट है तो इनफ्लो हो रहा है तो क्रेडिट, क्या क्रेडिट करेंगे? क्वांटिटी नहीं दोस्तों, उससे रिलेटेड जो पैसा आया है उसको हम लोग लिखने वाले हैं। जैसे एग्जांपल के लेते हैं, गिफ्ट मैंने दिया, मैंने ऑस्ट्रेलिया में किसी फैमिली को मैंने गिफ्ट दिया, तो वैसे मेरा क्या दिखा रहा है? आउटफ्लो दिखा रहा है, वो किधर जाने वाला है? डेबिट। अगेन गिफ्ट की अमाउंट आएगी, मैं दो चप्पल दे दूं कोई दिक्कत नहीं है, उस चप्पल की वैल्यू, उससे फॉरेन एक्सचेंज कितना हमारी कंट्री का कम हुआ वो यहां पर लिखने वाले हैं। तो नेगेटिव क्यों? क्योंकि आउटफ्लो हो रहा है और इनफ्लो में प्लस हो रहा है। अब ध्यान से समझो, इस चैप्टर में BALANCE OF PAYMENT में सिर्फ एक पार्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जो आपको रीड करना ही करना चाहिए, वो होता है कौन सा? करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट। अब उसको अच्छे से पढ़ते हैं अगर अपन, अगर आप उसको अच्छे से पढ़ लिए तो इसका मतलब आपको पूरा टॉपिक अच्छे से पता है। तो सीधे मैं जंप कर रहा हूं the major topic of this chapter, वो है अपना BALANCE OF PAYMENT के दो कंपोनेंट होते हैं। कौन कौन से दोस्तों? दो कंपोनेंट कौन से कौन से होते हैं? सबसे पहला होता है, सबसे पहला होता है कैपिटल अकाउंट और करंट अकाउंट। तो एक बात करते हैं, पहले पढ़ते हैं अपन करंट अकाउंट। किसको पढ़ लेते हैं अपन? करंट अकाउंट को। दूसरा अपन पढ़ने वाले हैं किसको दोस्तों? कैपिटल अकाउंट को। अब ध्यान से समझना, अब ध्यान से एक चीज समझो, balance of payment, balance of payment किसी भी कंट्री का दूसरी कंट्री के साथ जब इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन होता है तो कोई भी कंट्री अपनी डोमेस्टिक करेंसी को दूसरी कंट्री के साथ एक्सचेंज नहीं कर सकती। रीजन भी इंडियन करेंसी बाहर नहीं चलेगी, तो इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन के लिए कोई एक करेंसी होगा जिसको दोनों कंट्रीज एक्सेप्ट करेंगे इन टर्म्स ऑफ एक्सचेंज या मीडियम ऑफ एक्सचेंज। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं बोलूं तो इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन में डॉलर को बहुत इंपॉर्टेंस दिया जाता है, एज अ जो अमेरिकन इकोनॉमी है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, इसलिए उसकी करेंसी में लोग अपने एक दूसरे की कंट्री के साथ ट्रांजैक्शन करने में उसको एक्सेप्ट करना चाहते हैं। तो बात यहां पे आती है, तो सर आप ये क्यों बता रहे हो? क्योंकि अब हमें अकाउंटिंग करनी है तो हमें ध्यान रखना होगा कि जब हमारी कंट्री से पैसा जा रहा है, भले इंपोर्ट गुड्स कितनी भी क्वांटिटी में हो, क्वांटिटी का डिस्कशन यहां करेंगे नहीं, हम सिर्फ बात करेंगे इंपोर्ट ऑफ मशीनरी। अच्छा कितने की हुई? हाँ। कितनी हुई? नहीं। इंपोर्ट ऑफ मशीनरी कितने की हुई? तो इसका मतलब हमने डॉलर कितना दिया, या येन या ऑस्ट्रेलियन डॉलर या फिर दूसरी करेंसी कितनी दी, उसकी बात करेंगे। तो सबसे पहले करंट अकाउंट, करंट अकाउंट में चार ट्रांजैक्शन आते हैं। विजिबल आइटम्स, विजिबल आइटम्स का एक्सपोर्ट और इंपोर्ट। अब मुझे जल्दी से बताना मन में, आप पूरा पढ़ चुके हो, तीन दिन अपना पेपर है, तो एक्सपोर्ट अगर विजिबल आइटम का एक्सपोर्ट हो रहा है तो वो किधर आएगा दोस्तों? Credit side of current account. क्यों आ रहा है? क्योंकि इससे क्या हो रहा है सर? इनफ्लो हो रहा है। इंपोर्ट किस तरफ आएगा दोस्तों? डेबिट साइड में। क्यों? क्योंकि इससे हमारी कंट्री से फॉरेक्स क्या हो रहा है? आउटफ्लो हो रहा है। और इसी को प्यार से अपन लोग क्या बोल देते हैं पता है दोस्तों? Balance of trade. Balance of trade records only visible item का एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट। समझ में आ गया? ओके, उसको डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है, वो इजी टॉपिक है, आप उसको रीड कर सकते हैं। उसमें जो एडजस्टमेंट वाला टॉपिक है उसको अच्छे से करना। Invisible item, again invisible item में किसकी बात करते हैं अपन दोस्तों? सर्विसेज की। अब आगे चलते हैं, अगेन यहां पर एक्सपोर्ट फिर इंपोर्ट। तो मुझे बताना, हमने सर्विसेज ली, हमने सर्विसेज ली तो इसका मतलब हमारे पास बाहर से पैसा आएगा कि जाएगा दोस्तों? जल्दी बताओ। अगर हमने सर्विसेज ली है तो हमें पे करना पड़ेगा, इसलिए हम लोग उसको कहां लिखेंगे? डेबिट साइड में। और अगर हमें अगर हमने सर्विसेज दी है तो इसका मतलब बाहर से पैसा आने वाला है, और उसको कहां लिखेंगे दोस्तों? क्रेडिट साइड में। सर ये क्या वैल्यूज है? ये इनफ्लो आउटफ्लो, इनफ्लो आउटफ्लो किस चीज का हो रहा है? ध्यान दो, फॉरेन करेंसी का। किसका हो रहा है? फॉरेन करेंसी का।
ठीक है सर, उसके बाद बात करते हैं यूनिलेटरल ट्रांसफर। यूनिलेटरल ट्रांसफर में अगेन आपको क्या याद रखना है, अगर ऑस्ट्रेलिया की कंट्री को, अगर हमने ऑस्ट्रेलिया में रही कोई भी फैमिली को अगर हमने गिफ्ट दिया तो वो डेबिट में आएगा। क्या आएगा? डेबिट में आएगा। और अगर हमें इंपोर्ट, सॉरी, अगर हमें बाहर से गिफ्ट मिला है तो वो क्या आएगा? इनफ्लो। That is inflow को कहां लिखेंगे अपन? क्रेडिट साइड में। अब ध्यान दो, ध्यान दो एकदम अच्छे से, सबसे इंपॉर्टेंट डिस्कशन चालू हो रहा है। क्या कैपिटल ट्रांसफर यहां आएगा क्या? नहीं, it is a current account. इसलिए हमने BALANCE OF PAYMENT में कैपिटल ट्रांसफर को अलग और बाकी सारे ट्रांजैक्शन को किधर रखा है? करंट अकाउंट में। सर नाम करंट क्यों है? जो साल भर की, ध्यान से सुनना, करंट अकाउंट करंट वर्ड क्यों है? जो साल भर में ऐसे ट्रांजैक्शन जो कंट्री की करंट इनकम को, करंट फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व को इंपैक्ट करता हो, उसको बोलते हैं करंट अकाउंट के ट्रांजैक्शन। और जो फ्यूचरिस्टिक ट्रांजैक्शन है, जो आने वाले दो तीन साल, एक दो साल में एडजस्ट होंगे, वो आने वाले सालों के इनकम को इफेक्ट करेंगे, इसलिए उसको बोलते हैं कैपिटल ट्रांजैक्शन। ठीक है, इसका एक फोर्थ ट्रांजैक्शन है जो डिस्कस कर लेते हैं, वो है income, income received from abroad, from abroad, और दूसरा इसका होता है इनकम पेड टू अब्रॉड। क्या होता है? Paid to abroad. अब सर एक चीज, यहां भी तो इनकम जा ही रही थी, नहीं नहीं नहीं, यहां पे देखो गुड्स जा रहे थे, आ रहे थे, यहां पे सर्विसेज आ जा रही थी, और यहां पे गिफ्ट और चैरिटी की बात हो रही थी। तो सर ये कौन सी इनकम है? ध्यान से समझो, हो सकता है आपने कभी इन्वेस्टमेंट किया, बाहर किया, बाहर किया, या फिर फॉरेनर्स ने आपके कंट्री में इन्वेस्टमेंट किया। सर दोनों तो एक ही चीज दिख रहा है, बट यहां पे मैं लिखूंगा आपने इन्वेस्टमेंट किया, तो इसका मतलब मेरे को ये बताओ, ध्यान से समझना, अगर आपने इन्वेस्टमेंट किया है आपने, तो सामने वाली कंट्री आपको उसके अगेंस्ट में क्या देगी? इनकम देगी। सर एग्जांपल के लिए, अगर हमने, अगर हमने रेंट आउट किया किसी बिल्डिंग को, तो सामने वाली कंट्री हमें क्या देगी? रेंट देगी। अगर हमने किसी कंपनी में इन्वेस्ट किया तो वो हमें क्या देगी? प्रॉफिट देगी। या हमने किसी कंट्री को, हमने किसी कंट्री को लोन दिया तो वो हमें क्या देगा? इंटरेस्ट। ये सारी चीजें किस तरफ आने वाली है? क्रेडिट साइड में। सर इन्वेस्टमेंट आएगा क्या? नहीं नहीं, इन्वेस्टमेंट तो किधर आएगा? कैपिटल अकाउंट में। उससे रिलेटेड जो इनकम जनरेट हो रही है, उससे रिलेटेड जो इनकम जनरेट हो रही है वो कहां आने वाला है? करंट अकाउंट में। अब फॉरेनर्स ने हमारी कंट्री में इन्वेस्टमेंट किया, तो जैसे मान के चलो डेविड वार्नर ने मुझे, मुझे रायपुर में एक बिल्डिंग रेंट पे दी, तो मैं उसे रेंट पे करूंगा। अगर उसने मुझे लोन दिया तो मैं उसे इंटरेस्ट पे करूंगा। और अगर उसने मेरी कंपनी में, एनएससीसी में, अगर निक्कू सर की कंपनी में उन्होंने पैसा इन्वेस्ट किया तो उसे कुछ प्रॉफिट का पार्ट देना पड़ेगा। इसका मतलब यहां पर जो चीजें जा रही हैं वो इनकम डेबिट हो रहा है, क्योंकि क्या कहला रहा है, इनकम पेड टू अब्रॉड, और ये क्या था, इनकम रिसीव्ड फ्रॉम अब्रॉड। अब ध्यान से समझना, ये सारी चीजें हो जाती है करंट अकाउंट में। तो एक बार और ध्यान से समझो, करंट अकाउंट में वो सारे ट्रांजैक्शन आते हैं जो विद इन अ ईयर हमारे कंट्री के income that is foreign exchange reserve को इंपैक्ट करते हैं विद इन अ ईयर। एक बात ध्यान रखना है, इसमें एक क्वेश्चन आ जाता है, what do you mean by current account surplus और करंट अकाउंट डेफिसिट। सिंपल सी बात है, करंट अकाउंट सरप्लस और करंट अकाउंट डेफिसिट। ध्यान से समझना, करंट अकाउंट सरप्लस मतलब ये जो चार ट्रांजैक्शन आपने देखे ना, export import of, export import of visible item में अगर एक्सपोर्ट ज्यादा हो जाए तो क्या आ जाएगा, करंट अकाउंट सरप्लस। और अगर export import of visible item में इंपोर्ट ज्यादा आ जाए तो क्या आ जाएगा, डेफिसिट। अब एक और चीज बात करते हैं, export import of invisible item में एक्सपोर्ट ज्यादा आ जाए करंट अकाउंट सरप्लस, और अगर एक्सपोर्ट इंपोर्ट में अगर इनविजिबल ज्यादा आ जाए तो सॉरी इंपोर्ट ज्यादा आ जाए तो वो क्या हो जाएगा, करंट अकाउंट डेफिसिट। वैसे ही यूनिलैटरल ट्रांसफर, यूनिलैटरल ट्रांसफर अगर ज्यादा आया है और ज्यादा गया है, और अगर गया होगा तो करंट अकाउंट डेफिसिट, ज्यादा आया होगा तो करंट अकाउंट सरप्लस। और बाहर से अगर हमें income received is greater than paid, is greater than paid, तो वो क्या कहलाएगा, करंट अकाउंट सरप्लस। और अगर income received is smaller than paid तो इसका मतलब वो क्या कहलाएगा, डेफिसिट। बात एक चीज ध्यान रखनी है दोस्तों, अगर करंट अकाउंट सरप्लस है तो हम लोग दुनिया के लिए लेंडर कहला रहे हैं, that is उन्हें अभी पैसा देना बाकी है। क्यों सर? क्योंकि करंट अकाउंट सरप्लस में है। सरप्लस में मतलब हमने, हमने एक्सपोर्ट ज्यादा किया है, हमने सर्विसेज दी ज्यादा है, हमने गिफ्ट ज्यादा मिले हैं हम लोगों को, और हमको बाहर से इनकम रिसीव ज्यादा हो रही है। इसका मतलब ये सारी चीजें दिखाती है कि बाहर वालों के पास हमारी उधारी खड़ी है। और अगर हम लोग करंट अकाउंट डेफिसिट की बात करें तो हमें पैसा अभी वापस करना दिख रहा है, तो इसलिए रेस्ट ऑफ the world के लिए हम लोग क्या कहलाएंगे, बोरोवर्स।
अब आगे हम डिस्कस करते हैं कैपिटल अकाउंट में। इस चैप्टर में और कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट तो पूरा चैप्टर ही एक एक लाइन है, लेकिन मेरे को लगता है एग्जाम के पहले आपको करंट अकाउंट और कैपिटल अकाउंट में कौन से ट्रांजेक्शन आते हैं वो सारी चीजें समझनी होंगी। तो अब डिस्कस करते हैं कैपिटल अकाउंट। कैपिटल अकाउंट को अपन तीन बातों में बाइफर्केट करते हैं। किन बातों में सर? तीन बातों में बाइफर्केट करते हैं। पहली बात होती है, पहली बात होती है, बहुत ध्यान से समझना, कैपिटल अकाउंट का जो पहला ट्रांजैक्शन आता है वो आता है बहुत ध्यान से borrowing and lending to abroad. क्या आता है? Borrowing and lending to abroad. दूसरा क्या आता है? Investment to and from abroad. और फिर लास्ट आता है change in foreign exchange reserve. तो सबसे पहले, सबसे पहले मैं बना रहा हूं, ध्यान से समझना, बोरोइंग फ्रॉम अब्रॉड और लेंडिंग टू अब्रॉड। अब मुझे बताओ, सोच के बताओ, सोच के बताना, सोच समझ के बताना, बोरोइंग फ्रॉम अब्रॉड है, बोरोइंग फ्रॉम अब्रॉड है, हम लोग ने पैसा लिया है तो किधर आएगा? इनफ्लो। सर इससे तो लाइबिलिटी बढ़ गई, इससे तो लाइबिलिटी बढ़ गई, तो लाइबिलिटी बढ़ने की वजह से ही तो ये कैपिटल ट्रांजैक्शन है, ये एक साल में सेटल नहीं होने वाले, इसलिए ये करंट अकाउंट में नहीं आया, रादर ये किसमें आया? कैपिटल अकाउंट में। तो ये कहां आने वाला है? इनफ्लो आया, क्योंकि हमारे से बाहर से पैसा आया है, इसलिए इसको कहां लिख रहे हैं? क्रेडिट में। कौन से अकाउंट में दोस्तों? कैपिटल अकाउंट में। अगर हमने लेंड किया है, किसी को लेंड किया तो वो आएगा डेबिट साइड में, क्योंकि हमारी कंट्री से उतना फॉरेक्स क्या हुआ दोस्तों? आउटफ्लो हुआ। या तो इसको ये भी लिख सकते हैं positive side of capital account, और यहां लिखेंगे negative side of capital account. आगे चलते हैं, इन्वेस्टमेंट। अच्छा एक सेकेंड, अगर बोरोइंग ले रहे हैं, पैसा आ रहा है, तो इससे रिलेटेड इंटरेस्ट कहां जाएगा दोस्तों? क्लिक करो जल्दी से। सर इंटरेस्ट जाएगा कहां पर? करंट अकाउंट के किस साइड में? डेबिट साइड में। बहुत अच्छा। और अगर हमने लोन दिया है तो सामने वाली हमको इंटरेस्ट देगी, तो इसका मतलब वो क्या हो जाएगा? इंटरेस्ट करंट अकाउंट के कहां जाएगा? क्रेडिट साइड में। बहुत अच्छा दोस्तों। अब बात करते हैं इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट अगर बात करते हैं, investment made, made by rest of the world in India, in India. और दूसरा बात करते हैं investment, investment made by, investment made by, made by India, made by India.
in rest of the world. अच्छा अच्छा अच्छा, सिंपल सा लॉजिक समझो। अगर हमने बिल्डिंग रेंट पे दी, अगर हमने कंपनी में इन्वेस्ट किया और अगर हमने सामने वाले को लोन दिया, लोन तो हो गया। तो बात करते हैं इन्वेस्टमेंट के बारे में। तो देखो फॉरेनर्स ने हमारे कंट्री में इन्वेस्ट किया, तो भैया जब पैसा उन लोग लगाएँगे तो हमारे कंट्री में उस चीज का क्या होगा, इनफ्लो होगा। जैसे सर एनएससीसी में अगर डेविड वार्नर स्टेक चाहता है तो हमारी एनएससीसी में निक्कू सर के कंपनी में इन्वेस्ट करना चाह रहा है, तो निक्कू सर के पास इनफ्लो आएगा, तो उसको कहां लिखेंगे सर, क्रेडिट में। लेकिन यही एक बात आती है कि निक्कू सर आने वाले टाइम पे एनएससीसी जो ह्यूज प्रॉफिट होगा उसका कुछ शेयर, कुछ शेयर उसको देंगे, तो निक्कू सर उसे डेबिट करेंगे, लेकिन कहां लिखेंगे उसको दोस्तों, करेंट अकाउंट में। और अगर बात करते हैं इन्वेस्टमेंट में बाय इंडिया, हम लोग ने, निक्कू सर ने हार्ली डेविडसन की किसी कंपनी में, छोटी सब्सिडरी कंपनी में उन्होंने इन्वेस्टमेंट किया 20 करोड़ का, तो इसका मतलब निक्कू सर के पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये आउटफ्लो हुआ, और हार्ले डेविडसन आने वाले टाइम पे अपनी प्रॉफिट का कुछ परसेंटेज निक्कू सर को देगा, तो निक्कू सर के लिए क्रेडिट है और इनफ्लो होगा। लेकिन ये कौन से अकाउंट में आएगा दोस्तों, करंट अकाउंट में, क्योंकि ये निक्कू सर के करंट इनकम को इंपैक्ट कर रहा है। और इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट लास्ट टॉपिक बचता है, change in forex reserve. Change in forex reserves. अब ध्यान से समझो, देखो BALANCE OF PAYMENT की वजह से ही फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में चेंजेस आते हैं। जितना इंपोर्ट होगा उतना फॉरेन एक्सचेंज कम होगा, जितना एक्सपोर्ट होगा फॉरेन एक्सचेंज बढ़ेगा, पॉजिटिव और क्रेडिट साइड। तो चेंज इन फॉरेन एक्सचेंज, इसको ध्यान से समझो। अगर मुझे इंपोर्ट करना है, करना है तो due to banking function central bank का, it is a custodian of foreign exchange reserve. तो अगर इंपोर्ट करना है तो मुझे डॉलर चाहिए, डॉलर चाहिए तो मैं किससे लूंगा, आरबीआई से। तो जब आरबीआई के पास जाऊंगा तो आरबीआई अपने फॉरेक्स रिजर्व से डेबिट करेगी फॉरेक्स रिजर्व में। क्यों? क्योंकि मुझे डॉलर चाहिए, मुझे डॉलर चाहिए क्योंकि मुझे इंपोर्ट करना है। तो फॉरेक्स रिजर्व, वो जो रिजर्व है ना, रिजर्व वहां से ऐसे निकालेगी, ले भैया 2000 डॉलर, तो कम हो गया, वहां से डेबिट हो गया और मुझे लाके दे देगी, मुझे लाके देगी तो मेरे पास क्या हुआ, वो क्रेडिट हुआ, इनफ्लो। ऑल्दो मैं आगे जाके उसको किसी को पे करने वाला हूं, फिलहाल किसके पॉइंट ऑफ से देखना है, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व के पॉइंट ऑफ से। और अगर मुझे एक्सपोर्ट करना है, अगर मुझे एक्सपोर्ट करना है तो ऑब्वियस ही बात है जब मैं एक्सपोर्ट करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा दोस्तों, डॉलर। और डॉलर में रख सकता हूं क्या? नहीं नहीं नहीं, तो मुझे वो किसे देना होगा, आरबीआई को। अब समझो, अगर मैं डॉलर मिला और अगर जब मैं उसको दे रहा हूं किसको, आरबीआई को, तो मैं बोल रहा हूं कि ये लो सर आपका डॉलर, तो डॉलर क्या हो जाएगा दोस्तों, डेबिट। और आरबीआई के पास, हाँ हाँ आरबीआई के पास आ रहा है, तो आरबीआई इसको क्या कर देगा, क्रेडिट। जहां डेबिट वर्ड है उसको इन लोग विथड्रॉल बोल देते हैं इस वर्ड में, और जहां क्रेडिट है वहां इसको इन लोग एडिशन बोल देते हैं। अब आगे चलते हैं। इस पूरे चैप्टर में आपको सबसे ज्यादा इससे, इस जो अभी हमने समझा करंट और कैपिटल अकाउंट को अच्छे से पता होना चाहिए। दूसरे नंबर पर मैं बात करूंगा बीओटी और बीओपी के डिफरेंस, और सबसे इंपॉर्टेंट लास्ट में मैं करूंगा ऑटोनोमस और accommodating items. Autonomous accommodating items में एक चीज ध्यान रखना है, ध्यान से समझना, ऑटोनोमस आइटम्स दोनों में होते हैं, current as well as capital account में, जबकि accommodating transaction due to due to adjustment towards autonomous transaction का इंपैक्ट हम ऑटो अकोमोडेटिंग ट्रांजैक्शन को सिर्फ कैपिटल अकाउंट में करते हैं। तो दोस्तों BALANCE OF PAYMENT का इंपॉर्टेंट टॉपिक खत्म होता है, मिलते हैं फॉरेन एक्सचेंज में।